Bombay police को एक ऐसी स्क्वाड की जरूरत है। Sub inspectors, inspectors, ranking officers इस स्क्वाड में होंगे और उन्हें बिना जुरिस्डिक्शन के रिस्ट्रिक्शन के गैंगस्टर्स का एनकाउंटर करने की फ्रीडम।
जय हिंद दोस्तों, Class of 83 Bollywood film industry की तीसरी ऐसी फिल्म है जो कि हम सबके बीच में ताबड़तोड़ कलेक्शन करती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, पहले नंबर पे थी सुशांत सिंह राजपूत की बेहतरीन फिल्म दिल बेचारा, जिसने अब तक ओटीटी प्लेटफॉर्म से लगभग 200 से 250 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। वहीं पे दोस्तों दूसरे नंबर पे है विद्युत जामवाल की शानदार फिल्म खुदा हाफिज, जिसने अब तक 80 से 90 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। वहीं पे दोस्तों अब हम सबके बीच में आ चुकी है class of 83, जिसने अभी तक ताबड़तोड़ कलेक्शन करके सभी रिकॉर्ड्स को ब्रेक कर दिया है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे class of 83 के छः दिनों के world wide box office collection के बारे में, और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि ये फिल्म अपने छः दिनों में कमा चुकी है कितने करोड़ रुपए। तो दोस्तों अगर आप Bobby Deol के एक बहुत बड़े फैन हैं और दोस्तों उनकी अगली फिल्म Ashram का कलेक्शन जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी न्यूज़ की तरफ। वेल फ्रेंड, अगर हम बात करें class of 83 की तो दोस्तों Bobby Deol की दमदार एक्टिंग की वजह से यह फिल्म ताबड़तोड़ कलेक्शन करती जा रही है और दोस्तों सभी ऑडियंस इस फिल्म की वाकई में तारीफ कर रही है। दोस्तों फिल्म देखने में वाकई में काफ़ी शानदार है और शानदार होने के साथ साथ में इस फिल्म का बuzz भी ताबड़तोड़ बना हुआ है। चलिए दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के बजट की तो दोस्तों फिल्म का बजट है मात्र बत्तीस करोड़ रुपए और बत्तीस करोड़ के बजट में फिल्म को काफ़ी शानदार तरीके से बनाया गया है। इसी के साथ में दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की शानदार ओपनिंग ली थी नौ करोड़ चौबीस लाख रुपए की। वहीं पर दोस्तों दूसरा दिन था सैटरडे और सैटरडे के दिन सभी फिल्में जानदार कलेक्शन करती है और इसी के साथ में दोस्तों इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन यानी कि शनिवार को दस करोड़ बीस लाख रुपए का शानदार कलेक्शन कर लिया था। वहीं पे दोस्तों तीसरा दिन आता है संडे और दोस्तों संडे होता है सोने पे सुहागा और दोस्तों इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन और भी शानदार कलेक्शन करा और कमाए दोस्तों चौदह करोड़ पंद्रह लाख रुपए। इसी के साथ में दोस्तों अगर हम बड़े फिल्म के चौथे दिन पे तो दोस्तों चौथा दिन था वर्किंग डे, पर दोस्तों वर्किंग डे होने के बावजूद फिल्म के कलेक्शन में कोई भी गिरावट नहीं देखने के लिए मिली और दोस्तों इस फिल्म ने कमाए नौ करोड़ पैंतीस लाख रुपए। इसी के साथ में दोस्तों यह फिल्म अपने पांचवें दिन का कलेक्शन कर गई आठ करोड़ अस्सी लाख रुपए का और दोस्तों यह फिल्म अपने बेहतरीन वर्ल्ड माउथ होने के वजह से यह फिल्म अपने छठे दिन लगभग छः करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार करती हुई नजर आ रही है। तो दोस्तों इस फिल्म का छः दिनों का ओटीटी प्लेटफॉर्म का कलेक्शन हो चुका है अट्ठावन करोड़ चौबीस लाख रुपए और दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट है बत्तीस करोड़ रुपए, वहीं पे दोस्तों इस फिल्म ने ओटीटी प्लेटफॉर्म से अट्ठावन करोड़ का कलेक्शन कर लिया, यानी कि दोस्तों फिल्म हो चुकी है सुपर डुपर हिट।
मैं उपदेश नहीं, संदेश देता हूं शांति का।
He is not a god man.
दोस्तों, आप सभी को पता है कि हमारे भारत में किसी चीज़ को पूजा जाए या ना जाए, पर दोस्तों बाबाओं को पहले पूजा जाता है। ऐसे ही दोस्तों हम सबके बीच में कई सारे पाखंडी बाबा और भी आए, जैसे कि कई सारे बाबा है, अगर मैं नाम लूँगा तो उनका शायद से कोई भक्त मुझको गाली भी दे, पर दोस्तों मैं उनका नाम लेना नहीं चाहूँगा। ऐसे में दोस्तों Bobby Deol सर ने हम सबके आँख खोलने के लिए हम सबके बीच में शानदार फिल्म का आगाज़ करा है, जिसका नाम है आश्रम। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म काफ़ी ताबड़तोड़ होने वाली है और उससे पहले कुछ ही दिन पहले उनके एक और शानदार फिल्म रिलीज करी गई जिसका नाम है class of 83। और दोस्तों उस फिल्म के अंदर उनकी ताबड़तोड़ एक्टिंग होने के वजह से दोस्तों वो फिल्म करोड़ों को कारोबार कर रही है। और दोस्तों आप हम सबके बीच में 28 अगस्त को उनकी एक और शानदार फिल्म रिलीज हो रही है आश्रम। और दोस्तों जिससे ये उम्मीद कर रहा हूँ मैं कि ये फिल्म अपने पहले दिन ही शायद से 12 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले ले, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से class of 83 से उनका फिल्म का बज़ बन चुका है, अब मुझको पूरा यकीन है कि यह फिल्म भी ताबड़तोड़ कलेक्शन करेगी, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के अंदर Bobby Deol सर ने हम सबके आंखें खोलने के लिए काफ़ी शानदार मैसेज छोड़ा है। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस फिल्म के ट्रेलर को नहीं देखा तो मैं चाहूँगा कि आप आश्रम फिल्म के ट्रेलर को जाके देख के आइए, आपको ट्रेलर काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस ट्रेलर के अंदर हमारे Bobby Deol सर एक बाबा भक्ति का किरदार निभा रहे हैं और दोस्तों इसके अंदर उनकी काफ़ी जान पहचान रहती है, बड़े-बड़े नेताओं से उनकी जान पहचान रहती है, पर दोस्तों उनका कैरेक्टर अलग रहता है। और दोस्तों उनके आश्रम से कई सारी लड़कियां भी गायब हो जाती हैं। और दोस्तों इन सब और दोस्तों इन सब कांडों का फास्ट करने के लिए हम सबके बीच में पुलिस ऑफिसर भी आते हैं। तो दोस्तों ये फिल्म काफ़ी इंटरेस्टेड होने वाली है। जैसे कि class of 83 के अंदर आपको सस्पेंस देखने के लिए मिला है, वैसे ही दोस्तों आपको आश्रम फिल्म के अंदर भी सस्पेंस देखने के लिए मिल जाएगा। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है क्या आश्रम फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ रुपए की ओपनिंग लेगी? हमें अपने ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताइएगा। 10 करोड़, 8 करोड़ या फिर 7 करोड़, आपको क्या लगता है? चलिए दोस्तों जब तक के लिए मैं अलविदा चाहूंगा आपसे भी अपने अगली वीडियो के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखें अपना और अपने माता पिता का।